गाइस cs rank का new season आ चुका है और आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है मतलब आपको cs rank के लिए एक खतरनाक कैरेक्टर कॉम्बिनेशन चाहिए।
हाँ।
तो आपको टेंशन नहीं लेना है। आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन character combination cs rank के लिए बताने वाला हूँ। उसमें से आपको जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अच्छा लगे उसको यूज करके आप आसानी से मास्टर और ग्रैंड मास्टर पहुंच सकते हो। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। उसके पहले आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना। फिफ्टीन लाइक का लाइक टारगेट है, इसीलिए कंप्लीट करा देना। और आप हमारी चैनल पे नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना फ्री होता है। हमारा फर्स्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन वो रसर का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है। आप cs rank रश करके खेलते हो तब आपको एक्टिव कैरेक्टर में तत्सुआ कैरेक्टर को लेना है। रश गेम प्ले के लिए तत्सुआ कैरेक्टर एक बेस्ट कैरेक्टर है, क्योंकि सामने वाले एनिमी को पता भी नहीं चलेगा और आप मार के चले जाओगे। तत्सुआ कैरेक्टर की एबिलिटी को आप दो बार यूज कर सकते हो और एनिमी को आसानी से मार दोगे, क्योंकि तत्सुआ कैरेक्टर की मदद से आपको मूवमेंट स्पीड मिल जाएगी। आप रश गेम प्ले करते हो तो एक्टिव कैरेक्टर के साथ में आपको पैसिव कैरेक्टर भी आपको अच्छे रखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले पैसिव कैरेक्टर में आपको हयाटो कैरेक्टर को लेना है। हयाटो कैरेक्टर रश गेम प्ले के लिए क्यों खतरनाक है वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि जब सामने वाला एनिमी आपको डैमेज देता है और आपकी एचपी कम हो जाती है, फिर उसको डैमेज दोगे तो उसको ज्यादा डैमेज पड़ेगा। और सामने वाले एनिमी के पास लेवल थ्री और फोर का वेस्ट और हेलमेट होगा, फिर भी उसको ज्यादा डैमेज पड़ेगा। और एलिट हयाटो कैरेक्टर की एबिलिटी है कि कोई भी एनिमी आपको सामने से डैमेज देगा तो आपको डैमेज कम पड़ेगा। दूसरे पैसिव कैरेक्टर में आपको लूना कैरेक्टर को लेना है, क्योंकि लूना कैरेक्टर की एबिलिटी है कि आपकी पंद्रह परसेंट मूवमेंट स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। आप जब रश करोगे तब आपको मूवमेंट स्पीड चाहिए तो लूना कैरेक्टर की मदद से आपको मूवमेंट स्पीड मिल जाएगी। और लूना कैरेक्टर की दूसरी एबिलिटी है कि आपके पास कौन से भी गन हो उस गन का आठ percent rate of fire increase हो जाएगा।
वाह क्या सीन है।
लास्ट पैसिव कैरेक्टर में आपको सीरो कैरेक्टर को लेना है, क्योंकि सीरो कैरेक्टर की मदद से कोई भी एनिमी आपको डैमेज देगा तो उसके ऊपर एरो का मार्क शो हो जाएगा। फिर उस एनिमी की लोकेशन आपको पता चल जाएगी और आपके टीममेट को भी पता चल जाएगी। फिर उस एनिमी के ऊपर आप आसानी से रश करके मार सकते हो। फिर सामने वाला एनिमी आपको डैमेज देकर भाग नहीं पाएगा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो आपको रसर का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन कैसा लगा कमेंट में बताना। अब मैं आपको सपोर्टर का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताता हूँ। और हाँ, लास्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन वो खतरनाक है, इसीलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना। देखो, आप cs rank अपने फ्रेंड के साथ भी खेलते हो और random player के साथ भी खेलते हो, मतलब आप अपने टीममेट के पीछे से कवर देते हो, तो इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करके देखना। तो सबसे पहले एक्टिव कैरेक्टर में आपको क्लू कैरेक्टर को लेना है। आप जैसे ही क्लू कैरेक्टर की एबिलिटी को यूज करोगे तब आपको और आपके टीममेट को सामने वाले एनिमी की लोकेशन पता चल जाएगी और आप आसानी से रश करके मार सकते हो। और आप random player के साथ खेलते हो तब आपके पास क्लू कैरेक्टर होना चाहिए, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि सामने वाला एनिमी कहां से आ रहा है। फिर आप उस एनिमी को आसानी से मार सकते हो। एक्टिव कैरेक्टर के बाद पैसिव कैरेक्टर में सबसे पहले आपको मारो कैरेक्टर को लेना है। देखो, आप जब random player के साथ खेलते हो या फिर आप अपने फ्रेंड के साथ खेलते हो तब आपको पीछे से कवर देना पड़ता है, तो तब आपके पास मारो कैरेक्टर होगा तो सामने वाले एनिमी को आसानी से डैमेज दे सकते हो और ज्यादा डैमेज दे सकते हो।
और मारो कैरेक्टर की मदद से 25% डैमेज सामने वाले एनिमी को ज्यादा डैमेज पड़ेगा, मतलब आप जितनी दूर से डैमेज दोगे उतना ज्यादा डैमेज पड़ेगा। और दूसरे पैसिव कैरेक्टर में आपको हयाटो कैरेक्टर को लेना है। हयाटो कैरेक्टर की एबिलिटी तो मैंने आपको बता दी है। उसके बाद लास्ट पैसिव कैरेक्टर में आपको ओथो कैरेक्टर को लेना है। आप जब ओथो कैरेक्टर की मदद से सामने वाले एनिमी को डाउन करोगे तब उसके 20 मीटर की रेंज में उसके टीममेट हो गए तो उसकी मूवमेंट स्पीड कम हो जाएगी। कितनी मूवमेंट स्पीड कम होगी तो 25% मूवमेंट स्पीड कम होगी और उसके टीममेट की लोकेशन भी आपको पता चल जाएगी। तो ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज करके आप अपने फ्रेंड के साथ और random player के साथ खेल सकते हो।
तो क्या नाचूं मैं? <laughs>
और हमारा लास्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है वो ऑलराउंडर कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है। तो ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की मदद से आप रश भी कर सकते हो और अपने टीममेट को पीछे से कवर भी दे सकते हो। तो सबसे पहले एक्टिव कैरेक्टर में आपको राइडन कैरेक्टर को लेना है। आप जब राइडन कैरेक्टर की एबिलिटी को यूज करोगे तब सामने वाले एनिमी को राइडन कैरेक्टर पकड़ लेगा और उसकी मूवमेंट स्पीड भी कम हो जाएगी और उसको डैमेज भी पड़ने लगेगा। मतलब सामने वाले एनिमी की 10-10 एचपी कम होने लगेगी और 4 सेकंड तक 40 एचपी कम हो जाएगी। आप जब शॉर्ट रेंज में एनिमी के साथ फाइट करने के लिए जाओ तब आपको राइडन कैरेक्टर की एबिलिटी को यूज करना है। फिर सामने वाले एनिमी की मूवमेंट स्पीड भी कम हो जाएगी और उसको डैमेज भी पड़ने लगेगा और फिर आप उस एनिमी को आसानी से मार दोगे। एक्टिव कैरेक्टर के बाद पहले पैसिव कैरेक्टर में आपको हयाटो कैरेक्टर को लेना है और दूसरे पैसिव कैरेक्टर में आपको लूना कैरेक्टर को लेना है। और लास्ट पैसिव कैरेक्टर में आपको जेबिप्स कैरेक्टर को लेना है, क्योंकि जेबिप्स कैरेक्टर की एबिलिटी है कि आपके पास ईपी होगी तो आपको 12% डैमेज कम पड़ेगा। मतलब देखो, जब सामने वाला एनिमी आपको डैमेज देगा तो सबसे पहले आपके ईपी पर डैमेज पड़ेगा, फिर आपको डैमेज पड़ेगा। मैंने आपको cs rank के लिए तीन कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताए हैं, इसमें से आपको कौन सा कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अच्छा लगा वो कमेंट में बताना। और चलो वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और 15 लाइक का लाइक टारगेट है वो भी कंप्लीट करा देना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।